साथियों, इन मुर्गियों का ये 48 नंबर दिन है और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि हर एक हफ्ते में मैं इन मुर्गियों को वजन करके आप लोगों को दिखाऊंगा कि हर एक हफ्ते में इन मुर्गियों का वजन कितना बढ़ता है। साथियों, लास्ट मैंने इन मुर्गियों को इकतालीस नंबर दिन में वजन किया था और आज इनका ये 48 नंबर दिन है, एक हफ्ता हो गया है और अभी मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि एक हफ्ते में इनका वजन कितना गेन हुआ है। साथियों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। जो लोग ये वीडियो आसाम से देख रहे हैं या जिन्हें आसामीज भाषा समझ में आता है, हमने उन लोगों के लिए आसामीज में एक चैनल बनाया है जिसका नाम है Farming Assam, और उस चैनल पे हम आसामीज भाषा में मुर्गी पालन के बारे में जानकारी देने वाले हैं और उस चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे के रखा हुआ है। साथियों, वो लिंक क्लिक करके आप लोग जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत ही जल्द उस चैनल में आसामीज भाषा में मुर्गी पालन के बारे में हम जानकारी देने वाले हैं। तो फिर चलिए साथियों, अब हम आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि 48 नंबर दिन में इन मुर्गियों का वजन कितना आया है। और साथियों, आप लोग देख सकते हैं मैंने एक मेल मुर्गा को पकड़ लिया है और इसे अभी मैं आप लोगों को वजन करके दिखाने वाला हूं। और साथियों, आप लोग देख सकते हैं यहाँ मेल मुर्गा का वजन दिखा रहा है 650 ग्राम। 48 नंबर दिन में एक मेल मुर्गा का वजन आया है 650 ग्राम। और इसके बाद अभी मैं और एक मेल मुर्गा को वजन करने वाला हूं। और साथियों, आप लोग देख सकते हैं मैंने फिर से एक मेल मुर्गा को पकड़ लिया है। और साथियों, आप लोग देख सकते हैं यहाँ इसका वजन दिखा रहा है 635 ग्राम। 48 नंबर दिन में एक मेल मुर्गा का वजन आया है 650 ग्राम और दूसरे का कितना आया है 635 ग्राम। साथियों, मैं आप लोगों को एक बात बता देना चाहता हूं, ये देसी मुर्गियों का सोनाली ब्रीड है और ये बहुत ही जल्दी वजन गेन कर लेती है। और इन मुर्गियों को अभी मैं मार्केट का स्टार्टर फीड और राइस पॉलिश एक साथ मिक्स करके दे रहा हूँ। और एक दिन से लेकर अभी तक मैंने इन मुर्गियों को जो भी मेडिसिन दिया है वो सारे मेडिसिनों के नाम अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो उसके ऊपर भी वीडियो बना के रखा हुआ है और इस वीडियो के लास्ट में आप लोगों को एंड स्क्रीन में वो वीडियो भी मिल जाएगा, आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं। और एक बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, 48 नंबर दिन में भी मैंने इन मुर्गियों को कुछ भी मेडिसिन नहीं दिया है, इन्हें सिर्फ प्लेन पानी दे के रखा हुआ है।